भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस इंडियन कॉंसिचूशन का सेफ गार्ड है हम इंडियन कॉंसिचूशन के पहरेदार हैं हम इंडियन कॉंसिचूशन के असली चोकीदार हैं इस बात को याद रखिएगा और इंडियन कॉंसिचूशन इस बात को रिजॉल्ब करता है वी दपीपल आफ इंडिया और यह जो वी दपीपल आफ इंडिया है इस में इस देश में रहने वाले वो तमाम लोग चाहे हिंदु हो मुसल्मान हो सिख हो इसाई हो जैन हो पार्सी हो बुद्धिस्ट हो यह वैसे भी लोग जो किसी धरम को नहीं मानते हैं वो सब भारत के लोग हैं फाइदा होगा तो अडानी का नुकसान होगा तो एलाइसी का नमस्कर आपके साथ मैं हूं रितिक सभीता स्वागत है आपका अगर एलाइसी ने हापर बड़ा खुलासा कर दिया तो अडानी का विश्वास गिरहाकों का विश्वास भी अडानी से बहुत भारी मात्रा में तूट सकता है और सबसे बड़ा सवाल दर्शकों यहाँ पर यह निकल कर आया था कि निवेशक जो लगाता दिल्ली के अंदर प्रोटेस्ट कर रहे थे आउट ओफ कंट्रीस में प्रोटेस्ट कर रहे थे गोडानी गोडानी के नारे लगा रहे थे उनका वरुसा लगाता तूटता चला मैं यहां पर पहली कनिया कुमार की इस वीडियो को सुनिये साथ में रहने वाले था माम लोग है ऑशन होग हों मुसलमान हों सिख्थ और vem से वह यह वैसे भी लोग जो किसी धर्म को नहीं मानते हैं वह सब भारत के लोग आर उनके हखूब के लिए उनके अधिकार के लिए कल्यानकारी राज की अवधार्मा को बचाय रखने के लिए बारत्य रास्ट्य कॉंग्रेस संघर्स करेगी और यही जो पॉलिटिकल रेजिलूशन है कि हम देश के लोगों के बुनियादी सवालों के लिए रोजी रोटी कपरा मकान सिक्छा स्वास सरक बिजली पान है और इस देश के संघर्स करते रहेंगे तो देखा आपने इस वीडियो को इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग गया होगा कि किस तरीके से कनहिया कुमार ने कह दिया है कि अगर फाइदा होगा तो देश की सरकार अडानी को कराएगी और नुकसान होगा तो एलाइसी को कराएगी आखिर क्यों तमाम एजेंसियां सरकार के दवाव में काम कर रही हैं यह तमाम सवाल यहां पर खड़े किये गए हैं लेकिन कनहिया कुमार की बास से आप कितना सहमत हैं कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आज किस खास रुपोर्ट बस इतना ही देख यिनान यूजूच